कुछ महीनों पहले की अगर बात करी जाए तो हम रशिया और यूक्रेन की लड़ाई को लेकर काफी चिंतित थे। कहीं बात आती थी कि चीजें कितनी महंगी हो जाएंगी या फिर यूक्रेन में क्या बुरे हाल हो रहे हैं, वहां के जो लीडर्स हैं वो किस तरीके की एक्टिविटीज कर रहे हैं, किस तरीके से वो फील्ड पर उतर आए हैं, ये सारी तमाम बातें होती रहती थी। हम काफी इंटरेस्ट से देखते थे, टीवी से चिपके रहते थे। पर यूक्रेन और रशिया की लड़ाई अभी भी चल रही है, आज कोई इंटरेस्टेड नहीं है। पर फिर भी कुछ लोगों के दिमाग में सवाल आता होगा कि आखिर इतने महीनों से जो लड़ाई चल रही है उसमें रशिया ने तो अपना नुकसान ही कर लिया, क्योंकि रशिया ने ही लड़ाई शुरू करी थी। आपको यही लग रहा होगा कि रशिया इतने सालों, इतने महीनों से लड़ रहा है और अभी तक कोई डिसीजन नहीं आ पाया, ये नहीं समझ में आ रहा है कि रशिया जीता या यूक्रेन जीता या फिर लड़ाई का हो क्या रहा है। और दूसरी तरफ हमें यह लगता है कि रशिया का भारी नुकसान हो रहा है। तो मैं आपको बता दूं, जितना हिस्सा यूक्रेन का रशिया ने कब्जा लिया है उससे उनको कोल और दूसरे इंपॉर्टेंट मिनरल्स मिलने वाले हैं, मेटल्स मिलने वाले हैं, जिसकी कुल कीमत अगर लगाई जाए तो ट्वेल्व ट्रिलियन डॉलर्स, बारह ट्रिलियन डॉलर्स बना चुका है रशिया। इंडिया की जो इकोनॉमी है वो थ्री ट्रिलियन डॉलर की है। आप समझ सकते हैं इंडिया की इकोनॉमी से चार गुना ज्यादा अभी तक फायदे में है रशिया यूक्रेन पे हमला करने से। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो रशिया के लिए अभी भी Win-Win कंडीशन है, जितना यूक्रेन उन्होंने जीत लिया है और उसके बाद भी अभी भी रशिया एग्रीवेट करता जा रहा है सिचुएशन को और आगे बढ़ता जा रहा है। तो ये करंट अपडेट है रशिया और यूक्रेन की लड़ाई की।